नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो लेकर आ गए हैं बहुत ही काम का यूज़फुल वीडियो। दिवाली ख़त्म हो गई है दोस्तों और जले हुए दीपक के चार कुछ खास टिप्स बताने वाले हैं। तो चलिए ना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का मेरा फर्स्ट टिप्स है वो है मोबाइल को लेकर। मोबाइल का हमारा जो स्क्रीन होता है ऊपर वाला, ये देखिए हाथ से पकड़ते पकड़ते कुछ धुंधलापन हो जाता है। तो यहाँ पे ईजिली हम साफ करके बताने वाले हैं कि ले लेना है परफ्यूम और ले लेना है कॉटन का कपड़ा हो या कॉटन रुई हो, और उससे इस तरीके से क्या करना है कि अच्छे से साफ़ कर लेना है। देखिएगा कि तुरंत ही सेकेंडों में बहुत ही अच्छा क्लीन साफ़ हो जाता है। एकदम से लगता है कि नया जैसा, एकदम नया ग्लाव्स लगवाए हैं जैसा हो जाता है साफ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो है ना कमाल का idea. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट idea है जले हुए दीपक को लेकर। जैसा कि दिवाली ख़त्म हो गई है दोस्तों, तो हम लोग दीपक को इस तरीके से फेंकते नहीं हैं, एक इकट्ठा कर लेते हैं ताकि हमें यूज में ले सकते हैं। बहुत सारे इसका यूज है, बताने वाले हैं। तो चलिए इसका जो दीपक में जो बत्ती बचा है, बत्ती को हम इकट्ठा कर लिए हैं यहाँ पे। और इकट्ठा करने के बाद हमें ले लेना है थोड़ा सा तेज पत्ता। तो यहाँ पे तेज पत्ता को हम टुकड़े में तोड़ के एक ले लिए हैं और थोड़ा सा ले लेना है कपूर, और इसे हमें जला के पूरे घर में दिखा देना है। इससे क्या होगा, जो हम कपूर डाले हैं दोस्तों, तो कपूर निगेटिविटी भी भगाने का काम करता है। और ये और ये जो हम जलाए हैं, सोल्यूशन बनाए हैं, इससे कीड़े मकोड़े, घर के मक्खी मच्छर सब भाग जाते हैं। इसका धुआं लगते ही देखिए इस तरीके से पूरे घर में जला के और दिखा दीजिए। जब ये बुझेगा, इसका धुआं निकलेगा, तो इसका धुआं से एकदम काफ़ी खुशबू महक आएगा कपूर वाला, और सारे परेशानी दूर हो जाएगी मच्छर मक्खी वाले। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट idea है यहाँ पे एक और टिप्स बता रहे हैं दीपक को ही लेकर। जैसा कि देखिए हम ले लेंगे यहाँ पे डिटर्जेंट पाउडर। तो यहाँ पे डिटर्जेंट पाउडर ले लिए हैं और थोड़ा सा नमक ले लिए हैं खाने वाला, और खाने वाला सोडा। तो चलिए ये मेरा तीनों चीज़ तैयार हो गया है। दो तीन बूंद पानी डाल के इसे एक साथ एकदम डो के रूप में बना लेना है। तो चलिए ये हो गया है तैयार। और दीपक में इस तरीके से दबा दबा के भर लेना है और इसे चाहिए तो धूप में रख सकते हैं सूखने के लिए, टाइम है तो, और नहीं टाइम है तो इसे भी काम में ले सकते हैं, यूज में ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे घर में जो जले हुए तावे, कढ़ाई ये सब होते हैं, काफ़ी अच्छा से साफ़ नहीं होते हैं। हम लोग स्क्रबर से, जूना से साफ़ करते हैं। तो देखिए इस दीपक से साफ़ करिएगा तो खूब अच्छा से साफ़ हो जाता है, एकदम चमकदार तावा बन जाता है। देखिए आप लोगों को लाइव दिखा रहे हैं कितना अच्छा से ये मेरा तावा जो है ना साफ़ हो गया, ये देखिए।
और दो, दोस्तों दीपक में और भी मिट्टी या सर्फ मिला के रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। देखिए कितना अच्छा से मेरा तावा क्लीन हो गया है। तो है ना कमाल का idea. चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट टिप है, यहाँ पे हम चाय बना रहे हैं। तो चाय में कुल्हड़ वाली टेस्ट लाने के लिए दोस्तों दीपक का यूज करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे दीपक को हम अच्छे से धो लिए हैं। और धोने के बाद इसे क्या करना है कि गैस स्टोव पे इस तरीके से पका लेना है। अगर अच्छे से ना पक रहा हो तो जो बैगन पकाने वाला जो झरना होता है उसे भी रख के पका सकते हैं। देखिए इस तरीके से अच्छे से पका लीजिए। तो देखिए ये मेरा पककर हो गया है तैयार। कोयला वाले आग में पकाते हैं तो एकदम पूरा रेड हो जाता है। देखिए इस तरीके से उठा लेना है और चाय में डाल दीजिए और चाय में एक उबाल आने तक अच्छे से पका लेना है। देखिए जल पकाया हुआ दिया डाले दोस्तों तो काफ़ी झाग उठने लगा है। देखिए इस तरीके से। तो ये देखिए ये मेरा चाय बनकर हो गया है तैयार। तो ये कुल्हड़ वाली चाय हो गई है रेडी। तो चलिए अब हमें क्या करना है कि दीपक को निकाल लेना है और दीपक को निकालने के बाद हमें चाय को कप में छान लेना है और पीजिएगा ये चाय तो काफ़ी टेस्टी चाय होता है, एकदम लगता है कि कुल्हड़ वाली ही टेस्ट वाली स्वाद वाली चाय है दोस्तों।
आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो, काम का वीडियो लगा हो तो लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और नहीं हो तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से हम new new video tips and trick वाला लाते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।